ओमो नमाहिश्वाय दोस्तो मकर रासी वाले जात्कों का इस चैनल पे स्वागत इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं जीवनी सक्ती और उर्जा के देवता ग्रहों के सिनापती मंगल का रासी परिवर्तन 15 मार्च 2024 को होने वला है इसका मकर रासी वाले जात्कों के जीवन में किस प्रकार का प्रभाब देखने के लिए मिलने वला है देखे 15 मार्च 2024 की सुबह है पांच वजकर 32 मिनट पर मंगल मकर रासी को छोड़ कर यानि आपकी रासी को छोड़ कर सनिदेव की मूल त्रिकोंड रासी कुम्ब रासी में प्रविस करने वले हैं और कुम्ब रासी में मंगल 22 अप्रेल 2024 तक प्रभावी अवस्था में गोचर करने वले हैं और सनिदेव के साथ यूती भी बनाने वले हैं मंगल के इस परिवर्तन का जहां सभी रासी वले जातकों के जिवन में प्रभाव देखने के लिए मिलेगा वहीं देश काल वाता वरण के उपर भी प्रभाव पढ़ने वले हैं इसका मकर रासी के जिवन में कैसा प्रभाव दिखाई देगा इसी की जानकारी इस वीडियों में हम आपको देने वले हैं किन-किन छत्रों में मकर रासी बले जातकों को सुवता मिलने वली है और कहां पर आपको जिवन में सावधानी पूरवक चलने की आप सकता भी रहने वली है देखे मंगल को ग्रहों का सिनपती युद्ध का देवता जोतिस सास्तिर में माना गया है मंगल को साहस और संकल्प सकती का छोटे भाई वहनों का ताकत का अचल संपती का सोंतेली मा का विज्जान का कारक माना जाता है इन सभी चीजों पर मंगल का विसेश प्रभाव होता है जन्मकुनली पर बल्वान मंगल का प्रभाव साहस और संकल्व सक्ति प्रदान करता है मंगल अगर बली हो तो जातक विपरीत परिस्थतियों में भी डटा रह सकता है और विपरीत चुनोतियों से निकलने की छंता भी ऐसे विक्ति के अंदर मौजूद होती है सुब मंगल का प्रभाव जहां जातक को पुलिस फोज और प्रिसासनिक छेत्रों में इस पोर्स के छेत्रों में विसेज सफलता कम प्रयासों में देता है वही पीडित प्रभाव मन में निरासा, अवसाद, रोग कई प्रकार के देता है जैसे अल्सर, ट्यूमर, फोड़े फुन्सी की समस्या, बीपी की समस्या, वहीं अगर मंगल पीडित हों तो संतान उत्पन करने में भी समस्याओं का सामना करना पड़ता है अब आई हम आपको बताते हैं कि इसका आपके जिवन में कैसा प्रभाव मिल सकता है यह फलादेश आपके चंद राशी के उपर प्रभावी है तो आप इसे इसी आधार पर देखे मकर राशी वले जातकों यह जो राशी फल है यह आपके लिए काफी खास और काफी महत्तुपूर्ड भी है मकर राशी वेले जात्कों के लिए जो मंगल हैं वो आपके लाव भाव और आपके राशी के सुक भाव के स्वामी मानी जाते हैं 15 मार्च 2024 को मंगल देव आपके दुती भाव में प्रविश करने वली हैं कुंडली के दुती भाव से धन, मुख, वाणी, परिवार, प्रारम्भिक सिक्षा के वारे में भी विचार किया जाता है आपके जिवन में कई प्रकार का साकरात्मक प्रुभाव आसानी से देखने के लिए मिल सकता है सबसे पहले मकर रासी वले जात्कों मंगल की सुपता आपके जिवन में व्यक्तित तुम्हें आपको सुन्दाता देने वली है और इस सम्यावधि में कार व्यपसाई के मामले में आपको उत्सा के साथ चलने की समर्थता भी बन रही है मकर रासी वले जात्कों के लिए मंगल धन के मामले में तरक्की और धन के मामले में आर्थिक उन्नती देने वले हैं जहां आपके जिवन में यदे आपको किसी प्रकार की धन से जुड़ी हुई समस्याई चल लही है उससे आपको निजात भी मिलने वली है दुती भाव पर मंगल प्रभावी होंगे तो यहां पर आपके जिवन में कर्म छेत्र के मामले में उत्सा के साथ चलने की समर्थता बनेगी अपनी योगिता को सावित करके आप अपने जिवन में अपना काम आसानी से बनाने में सफल रह सकते हैं मकर रासी बले जाता के यदि आप पुलिस, फाउज, प्रसासनिक छेत्रों में, स्पोर्ट्स के छेत्र में, इंजिनिरिंग के छेत्रों में या प्रोपर्टी डिलिंग के छेत्रों में आप काम कर रहे हैं ये समय आपकी जीवन में और भी सुवता आपको देने वेला है इस सम्यावदी में मकर रास्री वेले जात्कों को व्यापारिक जीवन में यदि आप चल रहे हैं तो व्यापार में कोई बड़ा निवेस कर रहे हैं तो आपको सावधान भी रहना होगा दूती भाव पर मंगल प्रभावी हैं तो परिवारिक जिम्मेदारी और परिवार के ऊपर खर्चों की बढ़ोतरी बाई सप्रेल तक आपको विशेश रूप से मिलेगी मंगल की महादसा यदि आपके जिवन में चल लए है तो यहाँ पर वैवाहिक जिवन में आपको बैहस का सामना करना पड़ सकता है और दूती भाव पर मंगल प्रभावी होंगे आपसी फूट और आपसी तनाव भी जिवन साथी के साथ बनेगा मकर रासी के जातकों को करना क्या है देखे आपको अपने जिद पर अपने कुरोध पर नियंतरन बना कर चलना होगा इस चीज को यदे आप जान रहे हैं कि मंगल की अपस्तिती आपके दुती भावग पर प्रभावी है तो आपको अपने जिवन में व्यर्थ की बातों को लेकर तकरार अपने जिवन साथी के साथ रिस्तों में निर्मित करने से बचने की आप सकता भी रहने बली है स्वास्ति के लिहाज से मकर रासी वेले जातकों को इस समयावरी में अलर्ट होका चलना होगा देखें मंगल की जो दृष्टियां है वो चतुर्द दृष्टि आपके पंचम भावपर जाएगी जहां सिक्षा की छेतर में आपका जुड़ाव है यहां पर भी आपको एक आगरता पना कर चलने की आप सकता रहेगी वहीं पंचम और अश्टम भावपर मंगल का प्रभाव रहेगा तो आखों में जलन, पेरों में दर्द, पेट से समधित समस्याएं मकर रासी के ऐसे जातक, जिनकी उमर 50 वर्ष से अधिक है, ऐसे जातकों को मिल सकती है करना क्या है कि मकर रासी के जातकों को इस समयावधि में गलत खान पान से आपको बचना चाहिए सरा, मांसा, हार, धुम्रपान, चरस, गाजा, नसीले पदार्थों का सेवन करने से आप बचे हैं साथ में दिंचरिया भी आपको विवस्थित बना कर चलनी होगी और सोने जागने की आदत का भी आपको ध्यान रख कर चलना होगा ये समय आपको सुवता भी देने बेला है सेहत के प्रतिय आपको राहत भी दे सकता है उपाई की जनकरी दिया जाए मकर रासी बेले जातकों को चुकि सनी मंगल आपके दुती भाव पर प्रभावी है सुन्दर कांड या हनुमान चलिसा का पाट करना आपके जिवन में काफी राहत आपको दे सकता है बेजुबान जानवरों की प्रतिय आप दया का भाव रखते हैं खास तोर से यदि आप गौसाले में जाकर गाईयों के लिए हरेशारे का प्रभंद करते हैं गाई की सेबा करते हैं तो आपके जिवन में बहुत कुछ खास मंगल जनित सुबता भी आपको मिलेगी मंगल जनित उस प्रभाव आपके जिवन से दूर भी होगा उमिद है ये जानकारी मकर रासी बेले जापकों को देहता लगी आने वले समय में यदि आप अन्य वीडियोज को देखना चाते हैं इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ओम नमा श्वे